हरा हरा महादेव उत्तर पुदेश के मुख्य मंत्री सिद्यमान योगी आदितिनाज जी मन्ज पर विराजबान यूपी सरकार के अन्य मंत्री गण जन प्रतिनीदी गण इस कारकम में मौझूद देश के खेल जगत से जुड़े सभी वरिष्ट महानुभाव और मेरे प्यारे काश्ची के परिवार जनों आज फिर से बनारस आवे का मौका मिलल हो जोन आनन बनारस में मिलला ओकर व्याक्या असंभव है एक बार फिर बोलिए ओम नमह पार्वति पते हरा हरा महादेव आज मैं एक ऐसे दिन काशी आया हूँ जब चंद्रमा के शीव शक्ती पॉइंट तक पहुँचने का भारत का एक महिना पूरा हो रहा है शीव शक्ती याने वो स्थान जहां बीते महिने की 23 तारिक को हमारा चंद्रयान लेंड हुआ था एक शीव सक्ती का स्थान चंद्रमा पर है दूसरा शीव सक्ती का स्थान ये मेरी काशी में है आज शीव सक्ती के इस्थान से शीव सक्ती के उस्थान पर भारत की विजय की मैं फिर से बढ़ाई देता हूं मेरे परिवार जनो जिस स्थान पर हम सब इकठा हुए है वह एक पावन स्थल जैसा है ये स्थान माता विंद्यवासिनी के धाम और काशी नगरी को जोड़े वाले रास्ते का एक पड़ाव है यहां से कुछ दूर पर भारतिय लोक तंत्र के प्रखर पुरूश और पूर्व केंद्रिय मंत्री राज नारायन जी का गाउं मोती कोट है मैं इस धर्ती से आदनिय राज नारायन जी और उनकी जन्द्म भूमी को सर जुका करके प्रणाम करता हूँ मेरे प्यारे परिवार जनों काशी में आज एक इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम की आधार सिला रखी गई है ये स्टेडियम ना सिर्फ भारण सी बल्कि पुर्वाणचल के युवाओं के लिए एक बरदान जैसा होगा ये स्टेडियम जब बनकर तयार हो जाएगा तो इसमें एक साथ तीस हजार से जादा लोग बैठ करके मैट देखवाएंगे और मैं जानता हूँ जब से स्टेडियम की तस्वेरे बाहर आई हैं हर काशिवासी गदगद हो गया है महदेव की नगरी में ये स्टेडियम उसकी डिजाइन स्वयम महदेव को ही समर्पित है इसमें क्रिकेट के एक से बढ़कर एक मैच होगे इसमें आस पास के विवाख खिलाडियों को आंतर राष्टी स्टर के स्टेडियम में ट्रेनिंग का मोका मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाब मेरी काशी को होगा मेरे परिवार जनो आज क्रिकेट के जरिये दुनिया भारत से जुड़ रही है दुनिया के नएने देश क्रिकेट खेलने के लिए आगे आ रहे है जाहिर है आने वाले दिनों में क्रिकेट मैचों की संख्या भी बढ़ने जा रही है और जब क्रिकेट मैच बढ़ेंगे तो नए नए स्टेडियम भी जरुरत पढ़ने वाली है बनारस का ये इंटर्डेशनल क्रिकेट स्टेडियम इस दिमान को पूरा करेगा पूरे पुर्वांचल का चमकता हुआ ये सितारा बनने वाला है यूपी का ये पहला स्टेडियम होगा जिसके निर्मान में बी सी सी आई का भी बहुत सयोग होगा मैं बी सी सी आई के पदाधी कारियों का काशी का एंपी होने के नाते यहां का संसाथ होने के नाते मैं आप सब का रुदय से आभार व्यक्त करता हूँ मेरे परिवार जनों जब खेल का इंफ्रास्ट्रेक्टर बनता है इतना बड़ा स्ट्रेडियम बनता है तो सरफ खेल ही नहीं स्थानिय अर्थ ववस्ता पर भी उसका सकारात्मक असर होता है जब स्पोर्ट्स के ऐसे बड़े सेंटर बनेंगे तो उसमें बड़े स्पोर्ट्स आयोजन होंगे जब बड़े आयोजन होंगे तो बड़ी तादाद में दर्सक और खिलाडी आएंगे इससे होटल वारों को फाइदा होता है छोटी बड़ी खाने पिने की दुकान को फाइदा होता है रिक्सा ओटो रिक्स टेक्सी इनको भी फाइदा होता है हमारे नाव चलाने वालों को तो दो दो हाथ में लड़ू हो जाता है इतने बड़े स्टेडियम की वज़ा से स्पॉर्ट्स कोचिंग के नए सेंटर खुलते हैं स्पॉर्ट्स मैंडिजिमेंट चिकाने के लिए नए आउसर बनते हैं हमारे बनारस के युवा नए खेल स्टार्टप के बारे में सोच सकते हैं फिजियो थेरपी समय स्पॉर्ट्स से जुड़ी बहुत सी पढ़ाई और कोर्सिश शुरू होंगे और एक बहुत बड़ी स्पॉर्ट इंडिस्ट्री भी वारणसी में आएगी मेरे प्यारे परिवार जनो एक समय था जब माता पिता बच्चों को इस बात के लिए डाणते थे कि हमेशा खेलते ही रहोगे क्या कुछ पढ़ाई बड़ाई करोगे के नहीं यही हुर्दं करते रहोगे क्या यही सुनना पढ़ता था अब समाज की सोच बदली है बच्चे तो पहले से ही सीरियस थे ही अब माता पिता भी स्पॉर्ट्स को लेकर के गंबीर हुए है अब देश का मिजा जैसा बना है कि जो खेलेगा वही खेलेगा साथियों पिछले एक दो महने पहले मैं मद्दप्रदेश का एक आदिवासी हिलाका सहरोल के आदिवासी गाउं में गया था वहां मुझे कुछ नवजवानों से मिलने का आउसर मिला और मैं सचमुच मैं वहां का द्रश्य उनकी बाते सुनकर के इतना प्रभावित हुआ उन युवकों ने मुझे कहा कि ये तो हमारा मीनी ब्राजील है मैंने कहा भाई तुम मिनी ब्राजील कैसे बन गए हो बोले हमार यहां हर घर में फुटबॉल का खिलाडी है और कुछ लोगा ने मुझे कहा कि मेरे परिवार में तीन-तीन पीडी नेशनल फुटबॉल प्लेयर रही है एक प्लेयर रिटायर होने के बार उसने वहां अपना जान लगा दी और आज हर पीडी का देखती आपको वहां फुटबॉल खेलता नजर आएगा और वो कहते हैं कि हमारा जब एन्यूल फंक्शन होता है तो कोई घर में आपको नहीं मिलेगा इस पूरे इलाके के सैक्रो गाउं और लाखों की तादाद में लोग दो चार-चार दिन मादान में डटे रहते हैं ये कल्चर उसे सुनकर के देख करके देश के उजवल भविश्य का विश्वास मेरा बढ़ जाता है और काशी का सांसद होने के नाते मैं यहां आये बढ़लाओं का भी साक्षी बना हूँ सांसद खेल प्रतियोगीता के दोरान जो उत्सा यहां रहता है उसकी जानकारी मुझे लगातार पहुंचती रहती है काशी के युवा स्पोर्ट की दुनिया में अपना नाम कमाएं मेरी यही कामना है इसलिए हमारा प्रयास बारान जत्री के युवाओं को उच्चस तरियक खेल सुविधाय देने का है इसी सोच के साथ इस नए स्टेडियम के साथ ही सीगरा स्टेडियम पर भी करीब 400 करोड रुपिये खर्च किये जा रहे हैं सीगरा स्टेडियम में 50 से अधिक खेलों के लिए जरूरी सुविधाय विक्सित की जा रही है और इसकी एक और खास बात है ये देश का पहला बहुत स्टरिय स्पॉर्ट्स कॉंप्लेक्स होगा जो दिव्यान जनों को ध्यान में रखकर बनाया जा रहा है इसे भी बहुत जल्द ही काश्ची वाच्यों को समर्पित किया जाएगा बडालालपूर उसमें बना सिंथेटिक ट्रेक हो सिंथेटिक बास्केट बॉल कॉर्ट हो अलग-अलग अखाड़ों को पुछान देना हो हम नयान निर्मान तो करही रहे हैं पर शहर की पुरानी ववस्ताओं को भी सुधार रहे हैं मेरे परिवार जनो खेलों में आज भारत को जो सफलता मिल रही हैं वो देश की सोच में आये बदलाव का परणाम है हमने स्पोर्ट को युवाओं की फिटनेस और युवाओं के रोजगार और उनकी केरियर से जोड़ा है नव वर्ष पहले की तुलना में इस वर्ष केंद्रियक खेल बजेट तीन गुणा बढ़ाया गया है खेलों इंडिया प्रोग्राम की बजेट में तो पिछले वर्ष की तुलना में लगबाग सत्तर प्रतिशत वृद्धी की गई है सरकार आज स्कूल से लेकर अलम्पिक पोडियम तक हमारे खिलाडियों के साथ टीम बेंबर बन कर साथ चलती है खेलों इंडिया के तहट देश भर में स्कूल से युनिवर्सिटी तक की खेल प्रतियों गिताय हुई है इनमें बड़ी संख्या में हमारी बेटियों ने भी हिस्सा लिया है सरकार कदम कदम पर खिलाडियों के हर संबव मदद कर रही है अलिम्पिक पोडियम स्किम भी ऐसा ही एक प्रयास है इसके तहट देश के सिर्ष खिलाडियों को सरकार पूरे साल में खाने पीने फिटने से लेकर ट्रेनिंग तक लाखों रुपिये की मदद देती है इसका परणाम हम आज हर अंतरास्तिय कंपेटिशन में देख रहे हैं अभी कुछ समय पहले ही वर्ल युनिवर्सिटी गेम्स में भारप ने इतिहास रचा है इन गेम्स के इतिहास में कुल मिलाकर भारत ने जितने मेडल जीते थे पिछले कई दसकों में उससे ज़्यादा मेडल सिर्फ इस बार इस साल जीत करके हमारे बच्चे ले आए वैसे आज से एश्यन गेम्स में शुरू हो रहे हैं एश्यन गेम्स में हिस्ता लेने गए सभी भारतिये खिलाडियों को मैं अपनी शुपकामनाय देता हूं साथ यो भारत के गाउं गाउं में कौने कौने में खेल प्रतिभाएं मौजूद है खेलों के महारत ही मौजूद है जरूरी है इने तलासना और इने तराशना आज छोटे से छोटे गाउं से निकले युवा पूरे देश की शान बने हुए है ये उदारण बताते हैं कि हमारे छोटे शहरों के खिलाडियों में कितना टैलेंट है कितनी प्रतिभाए है हमें इस टैलेंट को जादा से जादा आउसर देने है इसलिए खेलों इंडिया अभियान से आज बहुत कम उम्मर में ही देश के कौने कौने में टैलेंट की पहचान की जा रही है खिलाडियों की पहचान करके उन्हें इंटरनेशनल लेवल का एटलीट बनाने के लिए सरकार हर कदम उठा रही है आज इस कारकम में बहुत से दिग्ज़ खिलाडी हमारे बीच-विशेश तोर पर पधारे हैं स्पोर्ट की दुनिया में उन्होंने देश का नाम रोशन किया है कासी से इस ने दिखाने के लिए मैं उन सब का विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ मेरे परिवार जनों आज खिलाडियों को आगे बढ़ाने के लिए अच्छे कोच और अच्छे कोचिंग का हुना उतना ही जरूरी है यहाँ जो दिग्ज़ खिलाडी मौझूद है वो इसकी एहमियत जताते हैं और इसको जानते हैं कि इसलिए आज सरकार खिलाडियों के लिए अच्छी कोचिंग की व्यवस्ता भी कर रही है कि जो खिलाडी कि बड़ी प्रतियोगीताओं में खेल कर आते हैं जिन्हें राष्ट्रिय आंतरराष्ट्रिय अनुभव है उन्हें बतौर कोच काम करने के लिए प्रोसाइट किया जा रहा है देश में बिते कुछ वर्षों में युवाओं को अलग-अलग खेलों से जोड़ा गया है साथियों सरकार गाउं गाउं में जो आधुनिक खेल के इंफ्रसेक्टर का निर्मार कर रही है उसे गाउं के छोटे कस्पों के खिलाडियों को भी नए मोके मिलेंगे पहले बहतर स्टेडियम सिर्फ बिल्ली, मुंबई, कौलगता, चिन्नाई ऐसे बड़े शहरों में युपलब दे अब देश के हर कोने में देश के दूर सुदूर इलाकों में भी खिलाडियों को ये सुविधाएं देने की कोशिस हो रही है मुझे खुशी है कि खेलों इंडिया प्रोग्रेम के तहत जो स्पॉर्ट इंफ्रस्टेक्टर बनाया जा रहा है उसका बहुत अधिकलाब हमारी बेटियों को हो रहा है अब बेटियों को खेलने के लिए ट्रेजिंग के लिए गर्द से ज़्यादा दूर जाने की मजबूरी कम हो रही है जाथियों नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में खेल को उसी केटेगरी में रखा गया है जैसे साइंस, कॉमर्स या दूसरी पढ़ाई हो पहले खेल को सिर्फ एक एक्स्ट्रा एक्टिविटी माना जाता था लेकिन अब ऐसा नहीं है अब स्पोर्ट को स्कूलों में बकाइदा एक वीशय की तरफ पढ़ाए जाना तै हुआ है यह हमारी सरकार है जितने देश की पहली नेशनल स्पोर्ट युनिवर्सिटी मनीपुर में स्थापित की है यूपी में भी स्पोर्ट फैसलिटी पर हजारो करोड पर खर्च किये जा रहे है गौरकपुर के स्पोर्ट कॉलेज के विस्तार से लेकर मेरट में मेजर ध्यान्चन खेल युनिवर्सिटी बनाने तक हमारे खेलाडियों के लिए नए स्पोर्ट सेंटर बनाये जा रहे हैं साथियों देश के विकास के लिए खेल सुविदाओं का विस्तार बहुत आवश्चक है ये ना सिर्फ खेलों के लिए बलकि देश की साख के लिहाद से भी महत्वपुण है हम ऐसे कई लोग दुनिया के कई शहरों को सिर्फ इसलिए जानते हैं क्योंकि वहाँ पर बड़े अंतराष्ट्य खेलों का आयोजन हुआ हमें भारत में भी ऐसे सेंटर बनाने होंगे जहां ऐसे अंतराष्ट्य खेल आयोजन किये जा सके यह स्टेडियम जिसकी आधार सिला आज रखी गई है खेलों के प्रती हमारे इसी संकल्प का साक्षी बनेगा यह स्टेडियम बस इंट और कंक्रीट से बना हुआ एक मैदान नहीं होगा बलकि यह बविश्च के भारत का एक बव्य प्रतीक मनेगा मैं खुद को भागेशाली मानता हूँ कि हर विकास कारे के लिए मेरी काशी अपना आशिरवार लिए मेरे साथ खड़ी रहती है आप लोगों के बिना काशी में कोई भी कारिय सिद्ध नहीं हो सकता है आपके आशिरवाद से हम काशी के काया कल्प के लिए इसी तरह विकास के नए अध्याय लिखते रहेंगे एक बार फिर काशी के लोगों को पूरे पुर्वान चल को क्रिकेट स्टेडियम के सिलान्यास की मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ हर हर महादेव धन्यवार झाल